हेलो दोस्तों वेल्कम बैद टु माई चैनल लर्न विथ हमरीता स्वाइश दोस्तों हम जैसे की टेंसे सीख रहे हैं पीच-बीच में हम कंडराज भी सिखते हैं हम कुछ वर्ड मिनिंग भी सीखते हैं हम हुख वोक्यबलरी भी अपने स्ट्रॉं करतें कुछ स्पिकिंग स्किल भी सिखते और मेरे सॉट्स वीडियो में वर्ब्स के फॉर्म्स आते रहते हैं कुछ और इंफॉमेटिव वीडियो में देदी रहते हूं जिससे आपकी वोकाइबलरी भी बढ़िया और आपका नॉलेज भी इन्हेंस हो सके ठीके दोस्तों तो अभी इसके होती है है ठीक है घेड का यूज ammenैक अब किसी हैं पहांता है सेन्टेंश को पहचांते कैसे मदना हम पास Malat तेंश कर रहें लेकिन उसको हम सुन करके बोल करके देख करके पढ़ करके कैसे पहचाने कड़ेंगे क्यों पहिछान क्या होती है कि सबसे जागा important हिבा कि यह पॉर्फेक्ट एपको समझाओंगे कि यह पॉस्तों एक्जांपल के साथ हम समझेंगे इसका होता है इसका स्ट्रोक्चर को हम जान लेंगे तो एक्जाम्पल को समझने में ज्यादा प्रॉब्लम नहीं होगी, तो अगर हम आपर मेटिव सेंटेंस की बात करें, तो अपर मेटिव जो सेंटेंस बनते हैं, उसमें पहले आएगा subject, मतलब हमारा, फिर हमारा helping verb आएगा head, क्योंकि इसमें एक ही helping verb होता है head only, तो only head आएगा, वो सब में वही आएगा, हमें ये tensor नह ये सोचने की जर्वर्त नहीं है, फिर वर्प की third form लगेगी, वर्प की form के लिए मैंने वीडियो बनाया हुआ है, हर वीडियो में मैं बताती हूँ कि वर्प के form को आप देखते रहे हैं, और मेरे source में भी वर्प की form मैं बताती जाती हूँ एक दो एक तो, कि ताकि आपको लोग वीडियो देखने में प्रॉब्लम हो रही है, तो source वीडियो देखकर के आप वर्प की form को समझ जाओ, और मैं आपको एक चीज और बता देते हूँ, वर्प की जो second और third form होती है mostly, मतलब mostly हो दोनों same ही होती है, जैसे ED लगे होते हैं, और कहीं-कहीं ED नहीं भी लिग लगेगा, वहीं अगर हम negative sentence बना रहे हैं तो पहले head, subject आएगा, helping verb आएगा, फिर not आएगा, फिर verb की thought form आएगा, फिर object आएगा, अगर हम इंट्रोगेटिव नेगेटिव बना रहे हैं तो पहले हमारा क्या आद हैगा, हमारा head आएगा, head के साथ में not हो लगाएंगे, अग contraction में बना रहे हैं तो head के साथ note लगाएंगे, अगर हम contraction में नहीं बना रहे हैं तो पहले हम help लगाएंगे, सब्जेक लगाएंगे NOT लगाएंगे प्र रपक कित्दशक हम लगाएंगे, फिर object बनाएंगे, अब आप में सूज़ोगे कि contradiction क्या होता है तो इसको जरूर जाके देखेगा सारे contraction को मैंने उसमें पताया हुआ है लिकने यहां पर head के साथ क्या contract होके बनेगा यह मैं आपको भी सम्था देती हूँ जैसे eye जब head के साथ contract होगा तो ad इसका निकल जाएगा उसको हम id बोलेंगे तो यह से sort form हो जाएगा apostrophe s उपर लग जाएगा i का i रहेगा और head का ad निकल जाएगा only ad निकालकर तो only d use होगा तो फिर v के साथ भी होगा with हो जाएगा फिर u के साथ youd हो जाएगा दे के साथ dead हो जाएगा c के साथ sed हो जाएगा t के साथ hit हो जाएगा it के साथ id हो जाएगा और head और not दुनों एक साथ आएगेगे तो hadn't हो जाएगा मतलब A और N के साथ O जिसमें silent हो जाएगा हो जाएगा H A D आएगा फिर N एपस्ट्रोफी S की जगह replace हो जाएगा फिर T आजाएगा इसी तरह हर एक जो helping work होते है जैसे is not आता है तो isn't हो जाता है आर not आता है तो aren't हो जाता है इसके उपर मैंने ये वीडियो बनाई होई है आप इसको जरूर देखिएगा ताकि आपका ये भी concept clear हो जाएगा तो दोस्तों अब हम चलते हैं जानते हैं कि हम पहले तरीके से कैसे पहचानेंगे कि ये past perfect tense है तो first लीखेंगे कि कैसे हम जानते है to describe an action that happened before the specific time in the past एक specific time में past में घटना घट चुकी है जिसके बारे में बात करें तो past perfect tense होगा ठीके दोस्तों for example में खाना खा चुकी थी ठीके ये चीज मैं भी जानती हूँ और तूम भी जानती हूँ बनाद हम दो उस बात को जान रहे हैं कि हम में past में खा चुकी थी हम कल सुबा या आ हम बात कर रहे हैं specific time के बारे में past के बारे में थीक है दोस्तों तो वहां पर में खाना खा चुकी थी तो I had had food अब यहां पर बड़ा confusion होता है जब भी यह sentence आता है कि मैं खाना खा चुकी थी यह वह खाना खा चुका था जब भी यह वाला आता है क्योंकि हम वाप की third form लग यह वाब है मतलब खाना खा चुकी थी खाने के रिए खाना खा चुकी थी तो have मतलब खाना ठीक है और hai address का फॉर्पर हो गया यहां पर अगर यह फॉर्ट फॉर्म होता तो ऐसे लिखता है I have I had had food have food होता लेकिन यहां पर फॉर्ट फॉर्म निक रहे है इसलिए हम हैड का यूज करें फिर राधा जा चुकी थी राधा राधा हैड गॉन राधा जा चुकी थी तो राधा हमारा subject हो गया फिर हमारा helping one फिर वोग अब इस पर object कोई नहीं है क्योंकि यहां पर यह नहीं बताया है कि राधा कहां जा चुकी थी अगर यहीं पर राधा market जा चुकी थी तो हम लेखते राधा had gone to the market तो नेक्ष आपढ़ेंगे वह नहां चुका था अब दिखी जैसे कि मैंने आम बताया था कि second और third form दोनों एक मंदब सेम ही आते हैं जब भी form यूज होता है लेकिन कुछ कुछ अब दोस्तों अगर हम इसको contrast में लिखते तो क्या लिखते दोस्तों यहां पर मैंने बताया देड कम यह हमारा contrast मां हो जाता है थीके दोस्तों तुम गाना गाय थे हम बात कर रहें कि नहीं तुमने कल साम को पाटी थी तुम गाना गाय थे ठीके ए थे तो भी आप जब जाना कि यह पाश्ट परफेक्टर थे थीके तुम गाना गाय थे तुमने गाना गाय था थे तुमने गाना गाय थे यू है नौट गॉन ठीके अब यहां पर हमने नौट का भी यूज लगा दिया ताकि आप समझ सको क्योंकि हमने negative sentence भी पढ़ा दिया क्योंकि यह सेम ही होता है हर बढ़ एक नए एक्जांपल और अगर आपको एक्जांप देंगे जिसी कि आपका concept और अच्छे से clear होता है और प्रतिस जाद अच्छे से हो सके ठीके दोस्तों तो हम नहीं आपके लिए तुम नहीं कहते यू है नौट गॉन यू है यू है नौट गॉन तो पहले हमारा subject आया दोस्तों फिर हमारा helping work उसके बाद नौट फिर हमारा वर्प की थर्ट फॉम आई ठीके तो यू है नौट गॉन अगर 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 तुम क्या तुम जा चुके थे अब यहां पर question word आ गए मतलब इन अब यहां पर interrogative sentence आ गया तो पहले हमारा helping वबाद आजएगा हमने पहले helping word लिखा हमने लिखा क्या हमारा subject फिर उसके बाद व पूचे थे ऐसा हम पूचे क्या वह लोग नहीं आये थे अब यहां पर interrogative प्लस negative दोनों आ रहा है तो हम कैसे बनाएंगे देखिए हमने इसको contrast में बनाया है अगर आप head और not को दोनों को एक साथ contrast में यूज़ कर रहे है तो वहां पर head and बनेगा देखिन अगर आप दोनो had they come ठीके या फिर दूसरे टाप साथ बना सकते हो had they not come ठीके क्या वे लोग नहीं आये तो नहाए क्यों नहीं थे अब यहां पर question word बीच में आ गया जब यहां पर question word बीच में आये तो पहले question वाले word को हम लिखते हैं फिर उसके बाद हमारा rest all same ही रह जाता है ठीके तो why had not you bath तुम क्यों नहीं नहाए थे अब यहां पर रहता है कि तुम क्यों नहाए थे अगर रहता तो why had you bath तुम क्यों नहाए थे ठीके दोस्तों अगर यहां पर हम दूसरे टाप से बनाए तो why had you not bath तुम क्यों नहीं नहाए थे मोहन ने डांस नहीं किया था मोहन है नॉट डांस मोहन ने डांस नहीं किया था अब इसको कांट्रक्शन में अगर हम बनाए तो मोहन है डांस मोहन ने डांस नहीं किया था Hope you all understand अब आप सुचोगे कि यहां पर मैंने since और for लिखा हुआ है since यहां पर use होता है मैंने पहले भी बताया हुआ है with a point in the past मतलब कि हम past को point जब करके बात करते हैं तो महां पर हम since का use करते हैं for example since due, since monday मतलब और for का use करते हैं जो duration of time बताता हो जैसे कि 10 year, for 10 year, for 6 hour ऐसे duration of time जब बताता हैं तो वो for का use लेते हैं अब उन दूसरे तरीके से past future tense को कैसे जानेंगे हम इसके बारे में discuss करेंगे तो चली हम उसको भी देख लेते हैं कुछ example के साथ second type of sentence बनाने के लिए हम दिखते हैं कि to describe an action that happened before another past action मतलब कुछी past action में भी हम past की बात करें ठीके पास्ट में पास्ट के बात करें तो वहां पर भी past perfect tense होता है लेकिन इसके sentence कैसे बनाते हैं दो पास्ट एक साथ मिक्स हो का sentence बनाएंगे जैसे कि past perfect और past simple दोनों एक साथ ही होंगे तो जैसे कि यहां पर हम example लेगे जब रिया बाहर चलेगे तर मुझे चाबिया मिली ठीके यहां पर दोनों sentence है तो हम क्या यूज करते हैं पहले subject फिर had फिर वर्ब की third form लेकिन अगर negative में रहेगा तो हम पहले subject फिर did फिर not फिर वर्ब की third form यूज करेंगे यह तो आपको अब इसको use कैसे केते है use for an action that happened first or earlier वहां पर हम past perfect tense जो पहले हुआ हो ठीके फिर उसके बद जो दूसरा होता है for action that happens second or later जो बाब में होता है मतलब पहले नहीं होता है बाद में होता है वहां पर हम simple past का use करते हैं example के साथ example के साथ सीखते हैं जब रिया बाहर चली गई तक मुझे चाविया मिली ठीके चली गई थी ठीके तो रिया पहले बाहर गई फिर चाविया मुझे मिली तो पहले हम किसी स्थी बात करेंगे use for action that happened first and earlier ठीके दोस्तों तो first and earlier में क्या हुआ था रिया बाहर चली गई थी ठीके तो the after रिया had gone out ठीके यहां पर हम पहले action में क्या लगेंगे past perfect tense को लेंगे तो after रिया had gone out रिया बाहर चली गई थी I found her key उसके बाद मैं उसके की को मुझे उसकी की मिली या फिर मैं उसकी की को मैं उसके बाद मुझे उसकी चाविया मिली या की मिली ठीके दोस्तों एक और example देखते जब हम आये train छूट चूटी थी तो पहले train छूट चूटी थी फिर ह तो पहला action क्या हुआ था जैसे कि माली ची एक perfect time दिया हुआ है कि train रात में 10 बच के 5 मिनट पर निकलेगी और हम 10-20 पर station पहुँचे तो पहले earlier कौंस action हुआ था जी हाँ definitely पहले train निकल चुकी थी ठीके तो हम क्या लिखेंगे पहले हमारा past perfect आएगा यहां पर हमने बताया जो अर्लियर action होता है उसके हम past perfect लगाते हैं जैसे after as soon as until the moment ऐसे सब action आते हैं वहां पर तो जब हम train जब हम आए थे तब train चुब चुगी थी when we arrived जब हम पहुंचे थे the train had left train जा चुकी थी तो earlier कौंसी घटना हुए थी train पहले जा चुकी थी तब हम आए तो यह क्या हुआ simple past हुआ हमारा यहां पर कि जब हम आए वह हमारा second second action है जब हम पहुंचे थे हमारा second action हुआ लेकिन हमारा पहले train चुट चुका था तो इसलिए पर हम यहां पर past perfect लगाया थी कि दोस्तों मुझे बूख लगी थी मैंने 5 घंटे से कुछ भी नहीं खाया था थी कि अब यहां पांच घंटे से कुछ नहीं खाया था हमने 5 घंटे से कुछ नहीं खाया था था पॉस्टेक्शन हमारा यह है कि हम 5 घंटे से भूख यह हैं ठीके दोस्तों और मैंने कुछ भी नहीं खाया था था I was hungry थी कि के दोस्तों hope you all आपको दिख रहा होगा I was hungry I had not eaten anything for 5 hour मैं पिछल ळुख लगी थी कि दोस्तों यह खाय थी मुझे भूख लगी थी understand energyцию नहीं पता हो कौन था मैं उससे पहले कभी नहीं मिलें थी ृदलमथा नोग फूप पता वह कौन था यहां पर आप देखोगे कि सिंपल पास्ट भी लगा हुआ है और पास्ट कॉंटिन्वर्स का भी यूज़ हुआ है तो I don't know I didn't know I didn't know मुझे नहीं पता था वह कौन था मुझे नहीं पता था I had never seen him before मैं उसे देखा इसनलिध में कि मैंने उसे पहले कभी नहीं देखा तो यहां पे पहला action क्या हुआ कि मैंने उसे कभी नहीं देखा है तो I had never seen before मैं इसके पहले उसको कभी नहीं देखा था I don't know मुझे नहीं पता आई डिडन नो, मैं नहीं चानती थी, वो कौन था, तो मुझे नहीं बता कि वो कौन था, मैं उससे पहले कभी भी नहीं मिली थी, तो ऐसे करके जो भी sentence आएंगे, तो आप वहाँ पर समझ जाना कि ये past perfect else की बात हो रही है, और आपका comment ही हमारे लिए, जो है कि motivation का काम करता ह क्या आपको इन सब sentence को सीखने में interest आ रहा है कि नहीं, समझ में आ रहा है कि नहीं, मैं मुझे कहीं mistake हो तो आप उसे भी सुधार सकते हो, और आज का ये video आपको कैसा लगा, आप मुझे comment करके जिरूर बताएगा, और अपने दोस्तों के साथ अकसर share कीजिए, ताकि आप उ प्रेक्टिस करती हो साथ में, क्योंकि जब तक प्रेक्टिस नहीं होगी, कभी भी हम आगे नहीं बढ़ सकते हैं, तो जब आपने दोस्तों के साथ family के साथ इस video को share करोगे, वो भी सीखेंगे, तब आपके साथ talk करेंगे, बात करेंगे, तब जाकर के आपका practice complete होगा, और आप practice करना इस्टार्ट करोगे, तो hope you all understand that things, जो भी मैं आपको सिखाती हूँ, आप लोगो understand होता होगा, समझ में आता होगा, फिर दोस्तों मिलेंगे next video में, तब तक के लिए धन्यवाद, चैन्गे,